Hello everyone, welcome back to my channel. चलिए कंटिन्यू करते हैं सिक्स्थ क्लास की हिस्ट्री का chapter one, what where how and when. Last video में हमने पढ़ा why did people travel in the past, यानी पास्ट में लोग यात्रा क्यों किया करते थे, और नेम ऑफ the land के बारे में। आज हम पढ़ेंगे finding out about the past, यानी हम अतीत के बारे में कैसे जाने। So let's start finding out about the past. हमने लास्ट कुछ वीडियोस में देखा कि सबसे पहले राइस, वीट और बार्ले जैसी फसलों को कहाँ उगाया गया, एग्रीकल्चर का डेवलपमेंट कहाँ से शुरू हुआ और हमें अपनी कंट्री के दो नाम इंडिया और भारत कैसे मिले। पर पास्ट के बारे में इतनी सारी इन्फॉर्मेशन आखिर हमें मिली कैसे? पास्ट को जानने के बहुत से तरीके हो सकते हैं, जैसे कि पास्ट में यूज़ किए जाने वाले ऑब्जेक्ट्स के ज़रिए भी हम काफ़ी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। और ऐसी ही बहुत सी चीज़ें यानी जिनसे हमें पास्ट की इन्फॉर्मेशन मिलती है उन्हें sources of history कहा जाता है, यानी इतिहास के स्रोत। इनके ज़रिए हम धीरे धीरे पास्ट को रिकंस्ट्रक्ट कर सकते हैं और पास्ट में हुए इवेंट्स के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। और आज हमारे पास ऐसे बहुत से sources अवेलेबल हैं जिन्हें हम ब्रॉडली दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। Number one, literary sources. Number two, archaeological sources. इस वीडियो में सिर्फ हम लिटरेरी सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे। Literary sources, when we got information by reading book that were written long ago, यानी हम जब उन किताबों से जानकारी प्राप्त करते हैं जिन्हें हजारों सालों पहले लिखा गया तो उन्हें लिटरेरी सोर्सेज कहा जाता है। आज हमारे पास बहुत से ऐसे लिटरेरी सोर्सेज हैं, जैसे कि नंबर वन, मैन्यूस्क्रिप्ट यानी पांडुलिपि। They were written by hand, इन्हें हाथ से लिखा जाता था और हाथ से लिखे होने के कारण ही इन्हें मैन्यूस्क्रिप्ट कहा जाता था। Manuscript word Latin word manu से बना है, जिसका मतलब है हैंड। पर इस टाइम पर हमारे पास राइटिंग के लिए पेपर नहीं था, इसलिए थाउजेंड ईयर्स अगो राइटिंग के लिए पाल्म लीफ और हिमालय में उगने वाले बिर्च यानी भूज नामक पेड़ की बाग को राइटिंग के लिए तैयार किया जाता था। इन्हें स्पेशल तरीके से तैयार किया जाता था। For example, the palm leaves were cut into pages and tied together to make books, यानी किताब बनाने के लिए ताड़ के पत्तों को काटकर उनके अलग अलग हिस्सों को बांध दिया जाता था। इसका एक एग्जाम्पल आप यहाँ देख सकते हैं। पर इन्हें बचाकर रखना काफ़ी मुश्किल काम था, क्योंकि इतने सालों में बहुत से मैन्यूस्क्रिप्ट को कीड़ों ने खा लिया, जिस वजह से ये डिस्ट्रॉय हो गए। पर जो बच गई वो हमें मोनास्ट्रीज और टेम्पल से प्राप्त हुई। इन बुक्स में हमें उस समय की काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, जैसे कि number one, religious belief and practices, यानी उस समय की धार्मिक मान्यताएं और लोगों के पूजा पाठ करने का तरीका। Number two, the lives of king, यानी उस समय के राजा और उनकी लाइफ के बारे में। Number three, medicine and science, यानी कौन सी दवाइयाँ लोगों के द्वारा यूज़ की जाती थी और विज्ञान के बारे में। Number four, epics, poem and plays, यानी उस समय के महाकाव्य, कविताएं और नाटक के बारे में भी। These were written in Sanskrit, other were in Prakrit and Tamil, यानी इनमें से काफ़ी बुक्स को संस्कृत और कुछ को प्राकृत और तमिल में लिखा गया था। प्राकृत लैंग्वेज वो भाषा हुआ करती थी जिसे उस समय आम लोगों के द्वारा यूज किया जाता था। हमारे पास दूसरा लिटरेरी सोर्स है बायोग्राफीज, यानी जीवन चरित्र। A biography or simply bio is a detailed description of a person's life, यानी किसी के जीवन के बारे में डिटेल से लिखना। These contribute in reconstructing history, इतिहास को दोबारा से निर्माण करने में ये काफ़ी हेल्प करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हर्षचरिता जो बाणभट्ट द्वारा लिखी गई, जो हमें एम्परर हर्षा की लाइफ और उसके किंगडम के बारे में काफ़ी डिटेल इंफॉर्मेशन देती है। नंबर थ्री, रिलीजियस टेक्स्ट, यानी धार्मिक लेख। Religious text like Vedas and Upanishad tell us about the Vedic age of India. वेद और उपनिषद के द्वारा हम वैदिक एज के बारे में काफ़ी जानकारी हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा पुराण, भगवद गीता, महाभारत, रामायण, इन सब किताबों से भी हमें उस समय की इकोनॉमिक, सोशल और रिलीजियस लाइफ के बारे में काफ़ी इंफॉर्मेशन मिलती है। Number four, secular literature. Other text highlights other aspects of life, यानी कि ऐसे लेख जो धार्मिक नहीं थे पर हमें उनसे जीवन के कई पहलू के बारे में पता चलता है। फॉर एग्जाम्पल शकुंतला और मेघदूत जो कालिदास द्वारा लिखी गई, मृच्छकटिका जो सुदर्का द्वारा लिखी गई, गीत गोविंदा जयदेवा द्वारा लिखी गई और अर्थशास्त्रा जो कि बहुत ही फेमस बुक है चाणक्य द्वारा लिखी गई। इन बुक्स के द्वारा भी हमें उस टाइम के बारे में काफ़ी कुछ पता चलता है। Number five, travellers account. Many foreign travellers have also given good account of ancient India. हम पढ़ चुके हैं कि लोग एक जगह से दूसरी जगह यात्रा किया करते थे। ऐसे बहुत से फॉरेन ट्रैवलर्स थे जो एंशिएंट इंडिया में आए और उन्होंने यहाँ के बारे में काफ़ी कुछ लिखा। उनके द्वारा लिखी गई बुक्स को ट्रैवलॉग कहा जाता है। फॉर एग्जाम्पल मेगस्थनीज जो कि एक ग्रीक एम्बेसडर था और मौर्यन कोर्ट में रहा करता था, उन्होंने बुक लिखी इंडिका जो हमें मौर्यन एम्पायर के बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन देती है। फाहियान और हुआन शैंग जो कि चाइनीज ट्रैवलर्स थे, भारत की यात्रा के दौरान उन्होंने इंडिया के बारे में काफ़ी कुछ लिखा। ये वो सोर्सेस थे जो उस समय लिखे गए। इनमें से काफ़ी नष्ट भी हो चुके हैं, पर जो बच गए उनसे हमें पास्ट की काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली है। इस वीडियो में हमने सिर्फ लिटरेरी sources के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे आर्कियोलॉजिकल sources के बारे में। अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा so do like, share and subscribe my channel for more videos. आप इस चैप्टर के अदर पार्ट्स देखने के लिए दिए गए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं।